प्यारे विद्यार्थियों, नमस्ते, आज मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैं क्यों अच्छा हूं, वाई एम आई गूड, अच्छा या गूड़ा, गूड़ा बैड में से एक प्रची को एक चीज बनने पड़ती है, उसमें से मैं क्या हूं, मैं अच्छा हूं तो उसके reason है, कुछ चीजे हैं जिस से मैं अच्छा हूं, पहली बात, एक घटना जो आज से आज साल पहले हुई, आज साल पहले क्या हुआ, वो मैं आपको बताना चाहता हूं, आज से आज साल पहले, कुछ बच्चों को मैं टूशन बढ़ाता था, अपने ही घर में, तो क्या हुआ, के एक बच्चा जो दस्वी कर चुका था, तो उसकी मम्मी के साथ वो में घर में आ गया, पूछा के क्या करना चाहिए, मैंने का आपको में कमर्स करा लो, आदा घंटा बात होती है, पही उसके बात वो अपनी मम्मी के साथ चला गया, मैं भी सूने के लिए चला गया, दस वजे का टैम था, मेरे पास मेरा तक्ष पोश रहता था, बेड़ नहीं था, तक्ष पोश, तो मुझे उपर से आवाज आई, विनोद आज गर्मी बहुत जादा है, अपना तक्ष पोश लेकर पक्खे के नीचे आ जाओ, तो मैंने वैसा ही किया, मैंने अप अपना तक्ष पोश खीचा, और सीम में, पक्खे के सीम में मैं आ गया, एक सो असी का एंगल बन गया, मेरे मत्था और उसके पक्खेगा, तो एक गंटा मैं पक्खे के नीचे सोता हूँ, अब ग्यारा बन चुके हैं, मुझे फिर एक उपर से आवाज आती है, मिनोद आज थंद बहुत ज्यादा है, मैं उसकी आवाज को समझता हूँ, अपना तक्ष पोश दूसरी तरफ ले जाता हूँ, जहां से खीचा था, अपना तक्ष पोश ले जाओ, ये भी आवाज आई, तो अब ग्यारा बजे हैं मैं सो जाता हूँ, कौने पर, बारा बच्टे हैं, ए नीचे गिर जाता है और मैं देखता हूँ देखता हूँ कि पक्खा नीचे आ गया है मैं सोचता हूँ कि अगर मैं पक्खे के नीचे होता तो आज आप से बात नहीं करा होता बलके बहुत ही एक हाथसे में एक विनोत मार था उसकी डेथ हो गई पक्खा उसके नीचे आके गिर गया ऐसी कोई खबर अखबारों में होती है बहुत तक्रीब होती मेरे इस्तेदारों को पेरेंट्स को तथा इस घृटना से मुझे क्या सबर मिला कि पहले प्रमात्मा ने मुझे कहा कि चल भाई मोद तेरे पास है पक्खे का 1802 डिगरी का एंगल वो तेरे साथ है तो मैं सो गया उसकी बात को माना अगर भीया आज गयमी बहुत ज़्यादा नीचे आजाता हूँ फिर प्रमात्मा कहता है पर तेरे टैम ने हुआ कुछ अच्छे काम कर ले चल आज ठंड बहुत ज़्यादा है चल कोने बे चल मैं उसकी बात मानी तो प्रमात्मा की बात मानने से ही कुछ बनेगा आपकी बात चलेगी नहीं जो वो चलाएगा तो आप चलोगे प्रमातमा करता है भ enacth곤 अब मुझे टैम है मुझे टैम नी वह in आ अच्छा बन तो कोशिश करता हूं कि मैं अच्छा बन यह आठ साल पहले क्रषट्डण ना है जो मेरे साथ हुई अच्छा बनने की कोशिश करता हूं तो भूल जाता हूँ गर्द कामों में चला जाता हूँ आज से तीन साल पहले की एक और बटनाम जो मुझे अच्छा बनने के लिए मजबूर करती है मैं गुशाला जाता था सैकल था आज से तीन साल पहले आज तो वाइक है तो गुमों कुछ सेवा जो भवाने दी है वो करके मैं आ रहा था हमारे घर के रास्ते में और उस गुशाला के बीच एक रेल्वेर लाइन है तो उस रेल्वेर लाइन के मैं अपने दरेने के तरफ देखता हूँ तो 2 km तक कोई भी ट्रेन नहीं हा रही मुझे अपने आंपिपे मैंने दिख आपने आंखों से ये मैं आज भी वो बंधिन याद है कि मैं अपने आंकं पर गमंड करके कह रहा था कि मुझे 2 km तक कोई भी लाइन दिखाईरी है कोई ट्रेन आती दिखाई दे रही, मुझे अपने कानों पे भी घमंड रहा है, मुझे कोई आवाज उस तरफ से आती हुई नहीं दिखाई दे रही, मैं देख रहा हूं, देख रहा हूं कि इस तरफ मैं कोई ट्रेन नहीं आ रही, इस तरफ से आदा किलमेटर दूर से एक ट आवाज भी आ रही है उसकी आवाज भी सुनेता हूं तो अब मैं सैखल को ऐसे रोक लेता हूं और इस सर देखता हूं ट्रेन आ जाए उसको मैं देखने हुँ तो मैं आगी जाओंगा अपने घर ट्रेन है holy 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 हुली आ रही है मैं भी खड़ जाता हूं दस मिंट बीच जाते हैं, कितने दस मिंट हैं, मैं उसको देख रहा हूं, ट्रेन आएगी मैं घर जाओंगा, एक एक उपर से एक आवाज आती है, कि जो तो समय वर्थ कर रहा है, अपना काम कर, सेवा का काम हो गया, मैं बिना डर से इस तरफ देख कर अपने घर जा रहा हूं, यहां एक रेवे लाइन है, उस पिछली तरफ जो बैक सेड में है, एक ट्रेन बहुत ही कती से आ रही है, मैंने उसको देखा नहीं, मैं जैसे ही क्रोस करता हूं अपने ही ख्यालों में, जैसे ही एक धका आता है हवा का, मैं दूसरी तरफ चला जाता हूं, यहां से एक गाड़ी आती है, और मैं हिल जाता हूं, मेरे हाथों में पसीना आ जाता है, में मातें पर भी पसीना आ जाता है, मैं उदास हो जाता हूं, चेहरा पीला, आँखे लाल, कि ये क्या हो गया मुझे अपने आँखों पर गमंड था पर जो ये कहते थी कि यहां गाड़ी नहीं आ रही है गाड़ी कैसे आ गई मुझे अपने कानों पर गमंड था कि यहां से कोई अवाई नहीं आ रही वो अवाई कैसे आ गई आज तीन साल बीद गई हैं तो परमात्मा मुझे इस तिखाना चाता है कि भाई मोद तेरे पास है पीछे से गड़ी आ रही है मोद की पर तुझे मरना नहीं है तुझे भैभीत नहीं होना है तुमने कुछ अच्छे काम करने है तुमने अच्छा बनना है तुम अच्छे के लिए पैदा हुई हो तो मैंने उसकी आवाज को समझा आज तीन साल होगे है इस घटना को जब मैं एक ट्रेन से टक्र होते होते बचा आठ साल बीद गए थे जब मैं एक पक्षे से मोद के घर जाते हुए बचा अब जस्ट दो मैंने पहले की बात है उस ने तो मुझे हिलाब के ही रख दिया आज से दो मैंने पहले मैं बाइक पे जा रहा था बाइक चला रहा था तकरीब पिचास की स्पिल पे अच्छानक एक कंपिटेटर आ गया यहां से वो बाइक चला रहा 60 की भाई मैं भी कंपिटेशन करूँगा मैंने भी चला दी बाइक 70 की अब कौन आगे निकलेगा मैं आगे निकलेगा मैं 70 की स्पीड है वो 60 की है मैं आगे निकलूँगा तो मैं चला रहा हूँ, यका यक अचानक मुझे एक अवाजा की है, कि भाईया पास में दूद की दुगान है, दूद तो पी ले, तो मैं अपनी स्पेड सतर से जिरो पे लेके आ जाता हूँ, रोग लेता हूँ अपनी बाइक, अचानक क्या देखता हूँ, कि एक आगे से का धार आ रही है और जो व्यक्ति मेरे साथ कम्पेटिशन कर रहा था, वो उसके बीच में टकडाता है, उसका ब्रेके इसका साथ नहीं देती है, और इतना भ्यंकर विसपोर्ट होता है, अक्सिडेंट होता है, कि उसकी बही मौत हो जाती है, लोग उसको ले जारा रही है, आ तो मुझे याद आया कि मुझे एक आवाज आई थी कि प्रिया दूर्थ तो मैं दूर्थ पीने के लिए वहाँ चला गया हूं तो एक माता वहाँ आसु बहा रही थी कि उसकी एक बेटी है उसने शादी करनी है पैसा नहीं है घर में कैसे करेंगी उसको टेंशनल में आए उदर थी मेरी जेब में एक हजार पर है वान थाउजट तो मैंने का कि या अभी तो मोत के हाथ से आया है हो सकता है कि यह जो माता है यह कुछ लेना चाहती है इसलिए तो बच गया तो मैंने वह यह कर दिया उसको दे दी है तथा मन में विचार किया कि यह आवाज क्यों आई प्रमात्मा पहले यह दिखाना जाता था मोत पास में है देखो उसका एकसिडेंट हुआ है तो उससे तेड़ चला रहा था तेड़ स्पीड सत्तर की थी उसकी साठ की थी वह साठ अला मर गया तो स्पीड अला स्पीड अला बच गया क्योंकि अभी देया समय नहीं आया उसकी बेटी की शादी करनी उसके लिए कुछ तुझे देना था तो तुम तब बच गया तो यह दो मैने पहले जो एक का एकसेड रेंट से मैं बचा तो उसने मुझे स्खाया कि भीया इस दुनिया में कुछ अच्छे काम करके जीना है बुरे काम करने का कोई फैदा नहीं महत्-बहुत पास में हैं हम तो तिंका हैं कभी भी हम इस दुनिया से जा सकते हैं जब तक یजँ कुछ अच्छे काम करके जाएं 8 साल पहले 10 साल 1 पक्खे से मरते हुए बचा मैं 3 साल पहले एकरीयल ट्रेंस से एकसीडेन्ट होते हुए बचा 2 मैने पहले एक गार एकसीडेन्ट से बचा अभी नहीं है सुधर हुँँगा इसलिए मैं अच्छा बनने की कोशिश करता हूँ बाइंसान बूल जाता है वैसे ही मैं कुछ चीज़ें बूल जाता हूँ आज इस वीडियो के मातिम से मैं आपने आपको सिखाने की कोशिश कराओं के विनोर तुम अच्छा बन जा तो आपसे भी यही उमीद करता हूँ कि अगर आप कुछ गल्द काम करें यह तो उसको त्यागिए कुछ अच्छा काम कीजिए इसमाज में बेनिफिट देने वाला काम कीजिए क्योंकि इस जिंदगी का कोई भूसा नहीं है कब कहां आपका भी एक्सिडेंट हो जाए फिर आप पुष्टाव के कि मुझे टैम नहीं मिला टैम आपके बहुत है तो आज से ही हम एक संकल्प लेते हैं कि आज से हम अच्छा काम करेंगे We have to do some good works बहुत बहुत आपका धन्याद थेंक यू